नमस्कार मैं नवल किशोर्त नीरोथर्पिस्ट योग में हमारा जो सरीर है कुछ चक्रों पर आधरित है योग के हिसाथ से हमारे सरीर के अंदर साथ चक्र होते हैं जो एनर्जी का केंद है यानि की उर्जा का केंद है उन्ही साथ चक्रों में कहीं भी इन्बैलेंस हो जाता है कहीं पर उर्जा का अधिक हो जाए या कम हो जाए तो वहाँ पर बीमारी आने के चांसे हैं और निरोधरपी इन योग के आधार पर जो हमारे बॉडी के अंदर बने हुए हैं चक्र इनको बैलेंस करना जानती हैं जैसे सबसे पहले अगर आपका मूलाधार चक्र गरबढ़ है तो आपको जेनेटल आर्गन से रिलेटिड बीमारियां आ सकती हैं इंपोटेंसी आ सकती हैं आपके पीरेड्स इर्रेगुलर हो सकते हैं इस पर काउंट कम या ज्यादा हो सकता या उसकी जो क्वालिटी है वो खराब हो सकती हैं उसके बाद हमारा स्वाधिष्ठान चक्र है जो कि हमारी नाभी से नीचे का हिस्सा है नाभी से नीचे लेकिन हम मूलाधार से उपर का हिस्सा है ये जो हिस्सा है स्वाधिष्ठान चक्र जो है वो हमारा डाइजेशन से रिलेटिड है यानि कि पेट से रिलेटिड है जहा तो कि खाना केवल डाइजेस्ट होना ही प्रयाप नहीं है जब तक बॉड़ी उसको एब्जॉर्ब नहीं करेगी उसका कोई मतलब नहीं है वह आपके लिए वेस्ट प्रोडेक्ट है तो हमारा स्वाधिष्टान चक्र जो है वह एब्जॉर्ब करने वाला चक्र है यानि कि व सबकुछ खाने के बावजूद वह हमारे सरीर में नहीं लग रहा है हमारे सरीर को पोशन नहीं दे रहा है इसका मतलब हमारा स्वाधिष्टान चक्र गरवड है तो नीरोधर्पी आपके एब्जॉप्शन पर भी काम करती है ना किवल डाइजेशन एब्जॉप्शन को भी करती है और आप जो कुछ खा रहे हैं वो बाड़ी को एब्जॉप्शन का ही चक्र है जो स्वाधिष्टान है वो आपका एब्जॉप्शन का चक्र है जो मड़ी पूरक है वो आपका डाइजेशन है यानि कि डाइजेश्ट होना चीए कहते हैं कि पेट आपका कैसा होना च चाहिए कि लकड हजम और पत्थर हजम यह इतना स्ट्रॉंग पेट होना चाहिए और वहीं पर अगर आपका मणी पूरत चक्र गरवड है तो आपको पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स गैस एसीडिटी वदहजमी इंडाइजेशन से रिलेटेड समस्य आती हैं अनाहा चक्र हमारा कोड़ी के हिस्से के आसपास का हिस्सा है अनाहा चक्र जिसको हम हिदा चक्र भी कह सकते हैं जो हमारा हिदे से यानि की जो अस्टनम बॉन है उसके उससे लेकर हमारा ये कोड़ी का जो हिस्सा है ये अनाहा चक्र का भाग है इसमें गरवड़ी होने से आ तो यहां पर भी हम नीरोधरपी के प्रेशर पॉंट देकर इस एरिये में भी सर्कुलेशन को ठीक कर सकते हैं और हार्ट के समझ्चाओं को भी ठीक कर सकते हैं समय रहते हैं अगर हमें यह पता लग जाता हैं कि हार्ट में क्या गरबड़ी हैं क्या सिंटम से मूल कारण क्या है तो नीरोधरपी के treatment से हम उसको ठीक कर सकते हीं इसके बाद विशुद्री चक्र है विशुद्री चक्र जो है तो हमारे पास नीरोधरपी के मादन से हम इस विशुद्य केंद्र में भी blood circulation को normal ला सकते हैं यालिकि विशुद्य चक्र को भी सुद्ध कर सकते हैं और फिर है घ्यान चक्र जो हमारा घ्यान चक्र है ये हमारा pituitary gland का area है pituitary gland जिसको हम master gland of body कहते हैं जो हमारे maximum endocrine glands को control करती है चाहे उसमें आपका thyroid हो, चाहे फिर आपका adrenal gland हो, चाहे फिर ovaries हो, टेस्टीज हो, इन सब को control करने का काम हमारे pituitary gland करती हैं, तो हम अगर ये गरवड हैं, तो आपको मानसिक बीमारियां, आपको hormonal समझ से हैं, आपको psychological problems आ सकती हैं, तो इसके नीरोसरपी काम करती हैं, pituitary gland को, चाहे वो anterior pituitary हो, चाहे वो posterior pituitary हो, इन दोनों पे ही नीरोसरपी का control है, और हम इस तरीके से नक केवल physically, हम emotionally और hormonal समस्थाओं का भी समधान करते हैं, और सब से उपर हमारा सहस्रास्त्र चक्र है, जो हमारा pineal gland है, pineal gland जो हमारे biological clock को set करत हैं, हमें कितने बज़े सोना चीए, कितनी देर तक सोना चीए, कितने बज़े उठना चीए, कब भूक लगनी चीए, यह पूरी की पूरी एक process है, जिसको हम biological clock कहते हैं, अगर हमारा सहस्रास्त्र चक्र जो normal है, यानकि यहां पर और जा बिल्कुल normal है, तो pineal gland भी हमारी normal त करने के लिए point बनाया, तो उन सभी point के माध्यम से, हम इन सातों चक्र पर काम करते हैं, जहें हम योग की भास में कहें, कि energy का imbalance होना, इसको भी balance कर सकते हैं, और science की भास में कहें, तो blood circulation को normal करने का काम, नीरो थर्पी कर सकते हैं, तो हम इन चक्रों की गरवडी से आने वाली बीमारियों को नीरो थर्पी के माध्यम से ठीक कर सकते हैं, अब आपने ये देखना है कि आपको कौन सा चक्र गरवड है, या आपको कौन से area में गरवडी है, बहुत सारे लोगों को thyroid से सम्झा है, बहुत सारे लोगों को migraine की समझा है, बहुत सारे लोगों को genital organs की दिक् है उनका मड़ी पूरब चक्र कमजोर है जिन लोगों को कोड़ी की समस्चा है उनका अनहाद चक्र कमजोर है और जिन लोगों को नले की समस्चा है उनको स्वाधिस्तान चक्र कमजोर है मैं बार बार कहता हूँ यह हमारे स्वाधिस्तान चक्र है वो वो हमारी श्मॉल इंटेशन का अधिकतल हिस्सा है, जहां से खाना एब्जॉर्ब होता है, जो हमारा नाभी का केंद्र है, वो हमारा मनिपुरत चक्र है, जहां हमारा खाना डैजेश्ट होता है, और जो हमारा अनाहाद चक्र है, वो हमारा कोड़ी का हिस्सा है, जहां से खान हमारे पेट के अंदर एंटर करता है तो जाले तर लोगों को ना भी नली और कोड़ी की समझता जिनको है उनको समझने के आवश्चकता है कि उनका अनाहा चक्र उनका मनीपूरत चक्र उनको असाध इस्टान चक्र यह तीनों ही घरवर हैं और तीनों को बैलेंस करने की